तारीखों में क्या रखा है, वक्त बदलने के लिए एक पल ही काफ़ी है। इसी विचार के साथ मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के करंट अफेयर की क्लास में। तो वीडियो शुरू करने से पहले इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को Subscribe कर दें। और हाँ, हमारी कुछ क्लासेस जो हैं वो लाइव हो गई हैं, जिनकी समय सारणी आपको स्क्रीन पर दी गई है, उसी हिसाब से उनसे जुड़ें। तो शुरू करते हैं हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन से। हमारा क्वेश्चन था, Who has been roped in by Amazon to lend voice for its Alexa voice assistant? Amazon ने अपने एलेक्सा वॉइस असिस्टेंट के लिए आवाज़ देने के लिए किसे चुना है? तो हमारे ऑप्शन है अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार, विराट कोहली, अजय देवगन। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए अमिताभ बच्चन, जिन्होंने ये ऑप्शन दिया था। Congratulation, keep doing. Amazon dot com Inc ने अपने एलेक्सा वॉइस असिस्टेंट के लिए बॉलीवुड अभिनेता अमिताभ बच्चन को साइन किया है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which state has topped the India Happiness Report 2020? किस राज्य ने India हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में टॉप किया है? तो हमारे ऑप्शन हैं गुजरात, सिक्किम, उड़ीसा, मिजोरम। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी मिजोरम। मिजोरम को भारत हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में पहले स्थान पर रखा गया है, जो भारत की पहली हैप्पीनेस रिपोर्ट है, जो पूरे देश में खुशी को मापने वाले सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को कवर करती है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who among these has been honoured with the 2020 Asia Game Changer Award? इनमें से किसे 2020 एशिया गेम चेंजर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो हमारे ऑप्शन हैं सोनू सूद, विराट कोहली, विकास खन्ना, नरेंद्र मोदी। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी विकास खन्ना। न्यूयॉर्क स्थित मिशलिन स्टार शेफ विकास खन्ना को एक बड़े पैमाने पर खाद्य वितरण अभियान फीड India के माध्यम से कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच भारत भर में लाखों लोगों को खिलाने के लिए प्रतिष्ठित 2020 एशिया गेम चेंजर अवार्ड से सम्मानित होने के लिए चुना गया है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which city of India is the top ranked city in the 2020 Smart City Index of IMD? IMD की 2020 की स्मार्ट सिटी इंडेक्स में भारत का कौन सा शहर अव्वल स्थान पर रहा? तो हमारे ऑप्शन है हैदराबाद, कोलकाता, बेंगलुरु, मुंबई। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए हैदराबाद। 2020 के स्मार्ट सिटी इंडेक्स में हैदराबाद शीर्ष भारतीय शहर था, जिसे 35 स्थान पर रखा गया था। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
The Global Ayurveda Summit 2020 is which edition of the event? Global Ayurveda summit 2020 के आयोजन का कौन सा संस्करण है? तो हमारे ऑप्शन है फोर्थ, सेवेंथ, फिफ्थ, एट्थ। तो इसका सही ऑप्शन है option A fourth. Global Ayurveda summit के चौथे संस्करण का उद्घाटन उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू जी ने 15 सितंबर 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया। ग्लोबल आयुर्वेद समिट 2020 का आयोजन 15 सितंबर से 14 अक्टूबर 2000 तक भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा किया गया है। ग्लोबल आयुर्वेद समिट 2020 का विषय है महामारी के लिए आयुर्वेद के अवसर। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The World Bamboo Day is observed every year on which date? विश्व बांस दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है 18 September, 17 September, 16 September, 15 September। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए 18 September. हर साल 18 सितंबर को बांस के फायदों के बारे में जागरूकता बढ़ाने और रोजमर्रा के उत्पादों में इसके उपयोग को बढ़ावा देने के लिए विश्व बांस दिवस मनाया जाता है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In September 2020, which country joined the Djibouti Code of Conduct Jeddah Amendment DCOC oblique JA as observer? सितंबर 2020 में कौन सा देश प्रेक्षक के रूप में जिबूती आचार संहिता जेदा संशोधन DCOC J J A में शामिल हुआ? तो हमारे ऑप्शन है India, China, UK, USA. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए India. भारत प्रेक्षक के रूप में जिबूती आचार संहिता जेदा, जेदा संशोधन DCOC JA में शामिल हो गया है। और DCOC JA समुद्री मामलों पर एक समूह है जिसमें लाल सागर, अदन की खाड़ी, अफ्रीका के पूर्वी तट और हिंद महासागर क्षेत्र में द्वीप देशों से सटे 18 सदस्य देश शामिल हैं। भारत DCOC JA के लिए पर्यवेक्षक के रूप में जापान, नॉर्वे, ब्रिटेन और अमेरिका आ, में शामिल हो गया है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is first country in the world to issue seventh year sovereign sustainable development goal bond? विश्व का पहला देश कौन सा है जो सात वर्षीय संप्रभु सतत विकास लक्ष्य बॉन्ड जारी करेगा? तो हमारे ऑप्शन है ब्राजील, जर्मनी, मैक्सिको, घाना। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी मैक्सिको।
निवेश Bank नेटिक्स के साथ विकसित किए गए अपने नए एसडीजी सॉवरेन बॉन्ड फ्रेम के तहत 890 मिलियन अमेरिकी डॉलर का सात साल का सॉवरेन एसडीजीएस बॉन्ड जारी करके सतत विकास लक्ष्य की उपलब्धि के लिए स्थायी वित्त पोषण कार्यक्रम का उद्घाटन करने वाला मैक्सिको दुनिया का पहला देश बन गया है। और जो नेटिक्स Bank है उस वो जो है वो पेरिस यानी कि फ्रांस में स्थित है। बढ़ते हैं हमारे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ, जो है Aarthika Spandana is the loan disbursal scheme launched by which state? Aarthika Spandana किस राज्य द्वारा शुरू की गई ऋण संवृत्तित संवितरण योजना है? तो हमारे ऑप्शन है कर्नाटका, मेघालय, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल। तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लग रहे हैं आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करें और Subscribe करते वक्त वो जो घंटी दिख रही है उसे बजाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी हम नए वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.